Hello viewers, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे ढाबे में shimla mirch की टेस्टी सब्ज़ी किस तरह बनाई जाती है। तो चलिए आज की इस लाजवाब सी recipe को शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं गैस की तरफ आ गई हूँ। गैस पर मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम होने रखा था। तेल गरम हो जाते ही shimla mirch को रफली चॉप करके मैंने डाल दिया है। तो shimla mirch को हमें करीब 10 मिनट तक इसी तरह चलाते हुए फ्राई करना है। तो shimla mirch को मैं लो फ्लेम में फ्राई कर रही थी और shimla mirch अच्छे से फ्राई हो गया है, एक प्लेट में निकाल लेंगे। बचे हुए तेल में एक तेजपात और कुछ कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। साथ ही रफली चॉप किया हुआ एक प्याज भी डाल देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर प्याज को हमें सुनहरा रंग आने तक पकाना है। तो गैस को लो फ्लेम पर रखते हुए प्याज को सुनहरा होने तक पका लें। प्याज पर यहाँ एक सुनहरा रंग आ चुका है। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून हल्दी पाउडर डाला मैंने, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। साथ ही वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून नमक डाल देंगे। नमक आप स्वाद अनुसार डालें। इसी के साथ वन टीस्पून देगी मिर्च यानी कि कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अच्छे से मिलाएंगे। सब्जी में एक बहुत ही लाजवाब टेस्ट के लिए वन टीस्पून किचन किंग मसाला ऐड किया है मैंने। अच्छे से मिलाएंगे। तो जैसा कि आप सबने देखा, मसालों को अच्छे से हमने मिलाया। उसके बाद यहाँ पर फ्राई की हुई shimla mirch और उबले हुए आलू मैंने डाल दिया है। तो आलू को मैंने पहले से ही उबाल कर रख लिया था। आप अगर चाहें तो कच्चे आलू से भी इस सब्जी को बना सकते हैं। आलू और shimla mirch को अच्छे से मसालों के साथ मिलाएंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे रफली चॉप किया हुआ टमाटर। तो एक टमाटर मैंने यहाँ पर डाला है। तो टमाटर डालते ही तुरंत मिक्स करेंगे और कुछ देर अगर आप चाहें तो यहाँ पर कढ़ाई को ढक के पका सकते हैं, जिससे टमाटर हल्का गल जाएगा। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर कढ़ाई को ढककर कुछ देर पका लेते हैं। कढ़ाई का ढक्कन हटाते ही देखिए टमाटर बिल्कुल नरम हो चुका है। सब्जी बनकर तैयार है। ऊपर से क्रश किया हुआ कसूरी मेथी डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर फ्रेश कोरिएंडर यानी कि फ्रेश धनिया पत्ती का यूज़ कर सकते हैं। कुटा हुआ गरम मसाला भी डाल देंगे और एक बार सब्जी को फिर से चला लेंगे। अब चलिए एक सर्विंग प्लेट में सब्जी को गरम-गरम सर्व कर देते हैं। और इसी के साथ दोस्तों, अगर आज की ये recipe आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बाजू में दिए गए बेल आइकन के बटन को हिट कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।